मेरा कोई रिकॉर्ड तोड़ेगा दोनोंने भुपेंद्र पटेल का ही नाम लिया था कि नरेंद्र का रिकॉर्ड पटेल ही तोड़ेगा भुपेंद्र पटेल का वो नाम ले रहे थे हार भले ही माचल हार गई लेकिन गुजरात ने जो प्रचंड जीत दी है उससे गदगद है वीजेपी आज जश्न की तौर पर उसी खुशी को आप देख रहे हैं बीजेपी के चानक के कहे जाते हैं घ्री मंत्री अमिश्चा मंच पर आज चहरा देख रहे हैं आप अलग से है सुकून अलग से है जीत की खुशी उनके चहरे पर साफ तोर पर नज़र आ रही है थोड़ी देर में बस थोड़ा सा इंतजार और कीजिए ओज सरमनी की शुर तमाम वी आईपी वहाँ पर पहुच चुके हैं मंच सच चुका है बस अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के आने का इंतजार हो रहा है और जैसे ही वो पहुचेंगे आप देखिएगा इस समहरों की तस्वीर एक दम बदल जाएगी फिलहाल बीजेपी के लिए आज ब एसे वो पहले नेता हैं जो दूसरी बार पहली बार गुजरात में शपत दूसरी बार लेने जा रही हैं तस्वीरें उससे पहले जो तमाम वी विएपी पहुचे हैं बीजेपी शॉसेत राज्ण के मुख्योंतरी पहुचे हुए हैं वो आपस मिलते हुए आपको की है एक फिर से मैं नाम जल्दी से पढ़कर आपको बता देती हूं जो आज भूपेंद्र पटेल के साथ जो संभावित विधायक हैं जो मंत्रीपत की शपत लेंगे उनकी एक लिस्ट हमारे पास मौचूद है जिनके पास फोन गया है शपत के लिए उनमें हर्ष संग्वी क का नाम है रिशिकेश पटेल का नाम है कनुभाई इदेसाई का नाम है रागव जी पटेल का भी नाम है इसमें समावेश पटेल समुदाय से भी हैं भामड समुदाय से भी हैं राजपू समुदाय से भी हैं पूरा समावेश इस मंत्री मंडल में आपको नजर आएगा मुल नाम हैं जिनको फोन गए है निस 94 पहले ही आपको बता रहा है और इसमें कुछ पुराने नाम भी शामिल हैं जो पहले की सरकार में मंत्री रह चुके हैं कुछ नामों को रिपीट किया जा रहा है कुछ युवा नए चेहरे हैं उनको तरजी दी जा रही है कुछ महिलाओं के नाम भी इसमें शामिल हैं जो मंत्री पत की शफ़त लिएंगे तो बहुत सोच समझ का दिल्ली में चिंतन मंथन हुआ है और उसके बाद ये नाम फाइनल हुए हैं जो आज आपको CM के साथ मंत्री पत्की श्रपत लेते हुए दिखाई देंगे मुकेश पटेल का नाम भी है भीकु सिंग परमार का नाम है प्रफुल का भी नाम चल रहा है पांसेरिया कुमर जी का भी नाम सामने आ रहा है ये वो विधायक जिनको गई है कॉल देकि नाराजगी का तो सवाल भी नहीं होटता है क्योंकि कई बार अमूमन आपने सरकार में देखा होगा जब नई सरकार का गठन होता है दूसरी पार्टियों में तो जब मंत्रियों की लिस्ट फाइनल होती है प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के ही पहुँचने का आने का इंतिजार किया जा रहा था और वो इंतिजार खत्व प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त आपको नज़र आ रहे हैं तस्विरें आपके सामने भूपेंद्र पटेल भी पहुँच चुके हैं राज्यपाल उनको शपत दिलाएंगे अपसे थोड़ी देर के बाद थोड़ी देर में ओच सरेमनी की शुरुआत होने जा रही है पूरी तयारियां हो चुकी है शपत ग्रैंड समारों में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त आपको नजर आ रहे हैं बस कुछ कुछ सैकिंड का और इंतजार और उसके बाद ओच सरेमनी शुरू होने जा रही है बीजेपी का ये भव्य शपत ग्रैंड समारों शुरू हो रहा है बहले ये पोजिशन इसे शक्ती प्रोदेशन बता रहा है खर्चे से भी जोड कर देख रहा है लेकिन बीजेपी तो हर बार जश्न ऐसे ही मनाती है आपने हर चुनाव में जीत दर्च करने के बाद देखा और सुना हो खुपेंद्र रधनिकान पटेल इस्वर्ना नामें सोगंद लौच्चुके इस्वर्ना नामे सोगंद लहुचु के काईदाथी स्थापित भारतना समविधान प्रत्य हूँ साची शद्धा अने निष्ठा धराविश हूँ भारतना सार्व भोमत्वनु अने अखंडतानु समर्थन करीश अने हूँ गुजरात राज्यना मुख्यमंत्री तरीके ना मारा कर्तव्यो सद्धा पूर्वक अने अंता करण पूर्वक बजाविश अने भय के पक्षपात राग के द्वेश विना तमाम लोकों साथे समविधान अने काईदा अनुसार न्याय पूर्वक वरतिश हूँ भुपेंदर रद्निकान पटेल इश्वर्ना नामे सोगंद लउचु के हूँ गुजरात राज्यना मुख्यमंत्री तरीके जे कोई बाबत मारी विचारना माते लाववामा आवशे अथवा मारा जानवामा आवशे तेनी जान एवा मुख्यमंत्री तरीके ना मारा कर्तव्योना योग्य पालन माते आवश्यक होए ते सिवाए प्रत्यक्ष के परोक्षरीते कोई पन व्यक्ती अथवा व्यक्तियोंने करीश नहीं अथवा तेनी के तेमनी आगड तेने प्रगट करीश नहीं थन्यवाद। हुआ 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 है झाल झाल मान्ये राजिपाल श्री गुजरातना पदनामित मंत्री श्रीयों उपस्तिचे एमने सोगंद विदी माटे आपनी समक्ष रजु करवानी अन्मती आपो तेवी विननती चे श्री कनु भाई मोहनलाल देसाई श्री रिशिकेश गनेश भाई पटेल श्री पटेल रागवजी भाई हंस राज भाई श्री बल्वन सिंग चंदन सिंग राजपूत श्री पटेल रिशिकेश गनेश भाई पटेल श्री चंदन सिंग राजपूत श्री इस्वर्णा नामें सौगन लवशु के काईदा थी खापित भारत भारत ना सभिहान पटेल भूताची रज़ान निश्दा धारी भारत ना सारब गवर्वन भुमक्सान अखंडिक्तान सबर्थन करिश अने हूँ गुजरात राजिना मंत्री तरी के मारा कर्तब्यों अने भारत पुर्वक अने अन्तर पुर्वक बजाविश अने भाय के पक्सपास राज के देश देश दिना तमाम लोकों साथे सम्भी धान प्नाएगा अने भाय का ना पुर्वक बजाविश अने भाय के पटेल पटेल रागो जी भाय अन्तराज भाय बलवन सी चंदन सी राजपूत इश्वरना नामे श्वगल लौशू के भू गडात राजिना मंत्री तरी के जे कोई वाबब मारी विचाना अपार आपार आपार मारते अथ्वावा आपार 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 तो कौन है रिशीकेश पटेर दुबारा इस सरकार में दुआरा उनको पॉका मिला है क्योंकि अब इस सिंगल नहीं एक साथ मंत्रीपто 3-4 मंत्रीपट कर दिल 친 जा तो कौन है। मंत्रीप्त की शपट लिए कनु भाई देशाई ने मंत्रीपट की शपट लिए tu । आद चोड़ और कांग्चेश pendant प्रतिद्वंदी को इधर 97,164 वोट से उन्होंने हराया था पिछली सरकार में वित्मंत्री की जिम्मेदारी उनको दी गई थी रिपीट किया गया है कनुवाई पटेल को दुबारा मौका मिला है तो दक्षन गुजरात में अच्छी खासी पकड कनुवाई देशाई रखते हैं ये उनकी पहँचान है शपत ग्रेंड समारुकी और बलवन सिंग को ने जल्दी से आपको बता देते हैं उन्होंने मंत्री पत की शपत लिए गुजरात की सिद्वपूर सीट से आते हैं अपने प्रतिद्वंदी को 2769 मतों से माद दीन उनने हराया करीब 447 करोड हुआ है श्री कुवर्जी मोहन भाई बावडिया श्री आयर मुलू भाई अर्दास भाई बेरा डॉक्टर कुवेर भाई मन्सुग भाई दिंडोर श्रीमती भानुबेन मनुवर भाई बावडिया श्रीमती भानुबेन मनुवर भाई बावडिया श्रीमती भानुबेन मनुवर भाई बावरिया इस्वर्ना नामे सोगंद लौशू के काईदा की सापित भारतना समीदां पर्विश्वू साची सद्धाने जिस्टाधराविश, हुँ भारतना सारोधोनु अने कट सबदानों सबदन्दूरिश्ण करीश, अने हुँ गुराजा जाजना मंत्री त़िके ना हमारा करतभियो वह शुरुप पुर्वक बजाविश्ट आने वाए के पस्पात रागे देश्विना तमाम्रो शाथे शविधा नहीं आने अन्याय पुर्वक वर्तिश्ट हु कुवर्जी भाई मोहन भावर्या आयर बुरौ भाई अर्दस भाई बेरा हुव दोक्टर कुभेर भाय मंजुख भाय दिंडॉर हुव श्रीमति भानुबेन मनुर भाय बाबरिया इस्वार नार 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 ना करूश नहीं है अन्यवार कि अजय कुछ सुनाई दे तो मैं कॉमेंटरी दूना मुझे करद है अन्यवार को में मुझे अन्यवार कि औफगत सुनाउन है प्राइब सायों भानुबेन कौन है अपने प्रतिद्वंदी को 50,000 वोटों से उन्होंने हराया है इससे पहले हम बता रहे थे कि मुलू भाई कौन है अब भानुबेन की पारी है राजकुर्ग्रामीड से विधायक है राजकुर्ग्रामीड विधानस्रवा सीट का नित्रुत्त करती है मुलू भाई वेरा खंबालिया सीट से विधायक है पिछली सरकार में भी मंत्री थे एक पाप फिर से उनको मौका दिया गया है आम आदमी पार्टी की तरप से इसोदान गड़भी जो CM कैंडिडेट थे उनको 18,000 वोटों से मुलू भाई वेरा ने माद दी गुज्रास सरकार में मंत्री रहे उनके अच्छे काम को देखते हुए पाप फिर से उनको मौका मिला है खंबालिया सीट से आते हैं भानुबेन को आप देख रहे हैं राजकोट ग्रामेड सीट से आती हैं नित्रुत्त करती हैं इस वक्त हस्ताक्षर करती हुई ओस के बाद आपको नजर आ ही हैं भानुबेन बाबरिया अपने प्रतितवंदी को करीब पच्चास हजार वूटों से नोने माद दी है चुनावी हलफ नामे में पेशा नोने राजपाल श्री गुजरातना पदनामित राज कक्षाना मंत्री श्रियो स्वतंत्र हवालों उपस्ति छे एमने सोगंद व अनुबत्र है श्री जग्दीश विश्व कर्मा श्री जग्दीश विश्व कर्मा हर्श रमेश कुमार संग्वी जग्दीश विश्व कर्मा इस्वर नामे स्वगंद लवचुके काईदा थीस काफि भारतना संविदान प्रति उन साची स्रद्दा निस्टा कराविश उन भारतना स्रव बहुमत्म अने अफेट तानु समर्थन करीश ने उने गुजरात र पुर्वक अने अंत्रकरन पुर्वक 25 अने भई के पक्सपात राग के द्रेश विना तमाम लोकों साथे संविदान ने काईदाना अनुसार नियाई पुर्वक वरतिश हर्श रमेश कुमार संग्वीन उन्जग्दीश विश्व कर्मा इस्वर नामे स्वगंद लवचुक प्रत्यक्ष के परोग शुदे कोई पन व्यक्ति अध्वा व्यक्ति वने करीश नहीं अध्वा तेनी के तेमनी आगल तेने प्रगट प्रगट परिश नहीं नहीं तो हर्ष संग्मी जिनका नाम काफी चर्चा में भी है संगठन से जुड़े हुए हैं और पदार मंत्री नरेंद्र मोदी ग्रही मंत्री अमिश्चा के बेहत करीवी उनके विश्वासपात 27 साल की उम्र में MLA बने पिछ्टी सरकार में ग्रिमंत्री रहे एक बाब फिर से उनको दूसरी सरकार में भी मौका मिला है विश्वापीवा मोर्जा के की जिम्मेदारी उन्होंने समहाली है हर्ष संग्वी जनोंने अभी अभी दुबारा मंत्री पत की श्रपत ली है संग्ठन के काम में माहिर है और उनके पिछले काम को देखते हुए एक बाब फिर से दूसरी सरकार में भी उनको रिपीट किया जा रहा है गुपेंद्र पतेल की दूसरी पारी है जिसमें एक बाब फिर से उनको मौका मिला है युवा चेहरा, काम में माहिर और नरेंद्र मोदी अमिश्च्रा के बेहद करीवी संगठन का काम जारतर वो सम्हादते हैं गुजरातना पदनामित राज कक्षाना मंत्री श्रियो उपस्तित छे एमने सौगंद विदी माटे आपनी समक्ष रजु करवानी अनुमती आपो तेवी विननती छे श्री परसोत्तम भाई ओधावजी भाई सोलंकी श्री खाबट बच्चु भाई मगन भाई श्री मुकेश भाई जीना भाई पटेल बच्चु भाई मगन भाई खाबर परसोतम अधोजी बाई सोलंकी जीश वरा नामे सोगन लउशु के काईदाति प्रस्तापेज भाईदान श्री आनने जिक राधावज़ विदी समयों अने भाई के बस्वाद बाग के देज मिना इंदान अने काईदा अन्याय पुर्वाक वर्तीश। अन्याय पुर्वाद बाग के देज मिना इंदान अन्याय पुर्वाक वर्तीश। अन्याय पुर्वाद अन्याय पुर्वाक वर्तीश। अन्याय पुर्वाद से बहुत अच्छा नहीं था उसके पापजुद भी इनको टिकट दिया और उनकी जो अपनी विधानसवा सीट है पांच वार के वो विधायक हैं जनता का प्यार उन्हें हर बार मिलता रहा है भावनगर ग्रामीड की मैं बात कर रही हूं कोली हिर्दै समराथ उनको कहा जाता है और हर बार क्योंकि उन्होंने अपने इलाके में इनका इतना वच्चुस्व है काम जिस तरीके से उन्होंने किया लोगों के बीच में अपनी पकड बनाई है पिसले पांच बार से किसी और पार्टी की नेता को वहां पर मौका नहीं दिया इस पार भी खराब स्वाथ से था उसके बाब भी बीजेपी ने टिकट दिया और उन्होंने एक बाब फिर से शांदा जीत तर्च किया मुकेश पटेल कौन है आपकी टीवी स्क्रीन पर जिन जिन विधायकों ने मंत्र समुदाय से आते हैं जिनोंने मंत्रीपत की शपत ली है रिशीकेश पटेल इसमें शामिल है राघप जी पटेल शपत लेंगे मुकेश पटेल और पटेलों का कितना दबदबा है गुजरात में ये आप अच्छे खासे जानते हैं सीम खुद हम भूपिंद पटेल की बात क सब्सक्राइब की सीटें जहां पर इनका प्रभाव है और बीजेपी को इस पास शांदार जीत में लिया है 2017 के मुकाबले बात की जाये तो 55 सीटें भाजपाने जीती है पार्टीदार समुदाय को कॉंग्रेस ने भी लुभाने की कोशिश की अपने पाले में करने की कोशि सब्सक्राइब के साथ अब जेट आपको लगाता आप देते रहेंगे फॉरान लोटेंगे हां शुकला जी भिज्वाना सिर्फ अल्ट्राटेकी बान गया बेटा पर अल्ट्राटेकी क्यों आप इने तो खाता कि घर जिंदिगी में सिर्फ एक ही बार बनता है धर एक ही बीजेपी की बंपर जीत की बाद आज लगाता दूसरी बार गुट्राट के सीम बनेंगे भूपेंद्र पटेल आद दो पजे भूपेंद्र पटेल की ताज कोशी होगी गांदी नगर विदान सिबाप आज सर के हली पैट डाउन में होगा शपत ग्रैंड समारो राजिपाल भूपेंद्र पटेल को दलाएंगे शपत शपत ग्रैंड समारो पी एम मोदी जेपी नड़ा अभिश्रा राजना सिंग समेट बीजेपी श्रासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी इस पे मौचूत प्रहेंगे गुजरात में बीजेपी ने 156 सीटों पर जीत हासिल की है तुत्रों के मुदाविक भूपेंद्र पटेल की नई कैबिनेट पे करीब 16 चेहरों को मिल सकती है जगह मंत्री मंदल में एक महिला चेहरे को भी जगह मिल सकती है शफद लेने वाले जादतर मंत्रियों को फोन करके बता दिया गया है विजेपी प्रदेश अद्धिक्षु सियार पाठिन ने विदायकों को फोन कर जानकारी दी बदाय जा रहा है कि नई मंत्री मंदल में युवा महिला और अनुभवी चेहरों को ट्रखेती जाएगी दिल्ली में खुई एक हाई लेवल मीटिंग में मंत्री मंदल के नामों पर मोहड लग गई है इसमें हर्ष संग्वीर, शिकेश पटेल, कनुभाई, दिसाई, कुमर जी, मुलू भाई, बेरा, राघप जी को बनाय जाएगा मंत्री इसके अलावा जगदीश, पंचाल, भीकू, अपरमार, कुमर जी हनपती के नाम की भी चर्चा है सियम भूपेंद पटेल के शपट गहन समारों में पाठीदार, अन्य पिछडा बर्ग, अनुसुचुजाती और जनजाती और महिलाओं को भी आमंत्रित किया गया है, साधू संतों को भी शपट गहन समारों में बुलाया गया है गुजात धानसवर चुनाव जीतने के बाद पियम मोधी ने कल एंदाबाद में रोडशु किया, रोडशु के दौरान भारी संक्या में लोगों ने पियम के रोडशु में हिस्ता लिया रोडशों के दोराण P.E.M.M.O.D.I. weenी ने लोगों का विवादन स्पिकार किया और सोराण सडरक्स के दों तरफ लोगों की भारी भिढ़ी खड़ी रही और मोधी मोधी के नारे लगे मोधीमंत्री मंदल में फिर वदल की सुपगाहार तेज हो गई है सुत्रों का ये कहना है कि अगले कुछ महीने के भीतर अगर सब कुछ योजनावर तरीके से चला तो जल्द ही मोधी कैबिनेट में फिर वदल हो सकता है फिर वदल अगले साल होने वाले अलगलग राज्यों के विदानस्तवर चुनावों के राजमितिक समीकरण को देखते हुए किया जा सकता है जुलाई 2021 के बाद मोधी सर्कार के मंत्री मंडल में कोई फिर वदल नहीं हुआ है 2024 जुनाव पर नितिश कुमार का बड़ा एलान कहा कि अब जो बनेगा वो मेंन फ्रेंट होगा पहले जो पना था वो थर्ड फ्रेंट था बिहार में बीजेपी से रहा जुदा होने के बाद नितिश लगातार विपक्ष को एक्जुट करने में लगे हुए है नितिश कुमार ने आगे कहा कि हम एक जुट हो जाएंगे तो जीत निश्चित है भाजपा का विरोध करने वाली पार्टियां 2024 के लोगस्वर चुनाव में बहारी बहुमत से जीत सकती है अधिकतर पार्टियों का एक साथ एक जुट हो जाएंगे और जब एक जुट हो जाएंगे तो 2024 में भारी बहुमत से विज़े होंगे यह हम नों का है और हमने लगवद बाफ कर लिया ब्यार बीज़ेपी प्रदेश अद्धिक्षर संजय जैस्वाल का नितीश शुपर पलटवार कहा कि नितीश कुमार फिर से बाला पतल सकते हैं लेकिन अब उनका बीज़ेपी के साथ वापस आने का रास्ता बंद है देखिए का वो तो अपनी बात है अभी जल्दी अगर कल को फिर वो पल्टी मारना उनको होगा तो कहेंगे कि कुर्णी में राजद ने पूरी मेहनत करके हमें हराया है इसलिए मैं पल्टी मारा हूँ लेकि इस बार भाजपा किसी कीमत पर उनको वापस नहीं लेगा कॉंग्रिस भाराज जोड़ो यात्रा का 96 दिन है प्रियंका गांधी और उनकी बेटी मिराया भी राहूल गांधी के साथ आज भाराज जोड़ो यात्रा में शामिल हुई आज बूंदी के तेजाजी मंदिर से यात्रा शुरू हुई है आज महिला शक्ती के नाम है कॉंग्रिस की भाराज जोड़ो यात्रा यात्रा में महिला मंत्री सांसर विधायक कारीकर्टा घरेलू महिलाएं शामिल हुई राजिस्तान के बूंदी में आज यात्रा में महिलाओं की भारी भीड नज़रा रही है राहूल गांधी लगातार यात्रा के माधिम से लोगों से जुट रहे हैं और उनकी परिशानियों को देश के सामने रख रहे हैं हिमाचे परदेश सच्चिवाले में मुक्य मंत्री सुख्विंद सिंग सुख्वार ने कारिभार समल लिया है और पचारिक तौड से कारिभार ग्रहंड करने के बाद अधिकारियों ने सीम सुख्व को बधाए दी C.M. सुकुन ने कहा कि जनता ने एक आम परिवार की वेक्टी को जिसने कभी नहीं सोचा था कि वो C.M. पी पुर्सी की बांगतोर पर पहुंचेगा जनता को बहुत बहुत धन्यवाद महरास्की राजपाल भगर सिंग कोशारी ने ग्रीमंत्रिय में शागोइचा चित्जी में लिखा कि मुझे राजपाल बनाया गया लेकिन अब मुझे आलूचन का सामना करना पत्रोँ है मुझे क्या करना चाहिए केंदरी नागरी कुढियर मंत्री जो तिरादित सिंधिया ने उप्चारिक और चकर निरिक्षन किया है और जो तिरादित सिंधिया ने दिल्लिय अंतरास्ट्य हवाई अड़े की तर्मिलतीन का सर्प्राइज विजिट किया कॉंग्रेस के पूर मंत्री राजा पतेरिया पर एफायर होगी पीम मोधी को लेका दिया आपत्सी किनक बयान पर ग्री मंत्री नरुत्तम मिश्रा ने एफायर के निर्देश दिये हैं नरुत्तम मिश्रा ने कहा कि राजा पतेरिया की बयानों को मैंने सुना और सिस्पष्ट होता है कि ये महत्मा गांधी की कॉंग्रेस नहीं है राज़ा पतेरिया ने अपने बयानों पर सभाई दी कहा कि बयान का मतलब पीए मोधी को हराने से था बयान तो तोड मरोड का बताया गया आगामी लोग से बचुनाव की तैयारियों को लेकर आज दिल्ली में उत्राखन बीज़ेपी की बड़ी बैठक है और बैठक में शामिल होने के लिए राज़्य के सभी सांसतों को भी दिल्ली बुलाया गया है बदाय जाराए कि मुक्र मंत्री पुष्कर सिंग धामी बैठक में शामिल होंगे उत्राखन के प्रभारी दुष्यन कोतं के दिख्ताव में बैठक होगी बदाय जाराए कि कोर्ट में पेशी की दौरान अभियोजन पक्षपनी जली ने कोर्ट के सामने रखेगा ठक सुकेशन शेकर से जुड़े दोस्तों करोड रुपे के मनी लॉंडरिंग मामले में आरूपी ही जैसी पठान फिल्म की रिलीज से पहले मावैशनो देवी की दरवार में मोचे शारूप खान और शारूप ने माता वैशनो देवी की दरशा आप देख रहे हैं संजीवनी एक ऐसा शो जहां हरोज होती है आपकी सेहत की बात डॉक्टर प्रताप चौहान के साथ पिछले कुछ समय से हम लोगों को इम्म्यूनिटी शब्द का मतलब बहुभी समझ में आ गया है लेकिन आयुरवेद में इम्म्यूनिटी का अर्थ क्या है और इम्म्यूनिटी बढ़ाने का जीवा मंतर क्या है आईए देखते हैं चंद दवाएं खाकर और कुछ नुष्खे अपनाकर इम्म्यूनिटी नहीं बढ़ती इम्म्यूनिटी बढ़ानी है तो आयुरवेद अपनाएं और मुझ से जीवा मंतर पाएं देखिये संजीवनी प्रतिरोधक शक्ति यानि कि रोगों से लड़ने की जो शक्ति होती है हमारी उसको इम्म्यूनिटी कहा जाता है डेफिनिटली अफकोर्स अगर हम आयरवेद की भासा में अगर बात करेंगे तो आयरवेद में इम्म्यूनिटी का जो मतलब होता है वो यह है कि हमारे बॉड़ी के अंदर जो धातू बनते हैं जो हमारी शरीर के अंदर जो टिशू हैं उनकी जो एक एसेंस होती है, उनको जो हम जिसको ओजस कहते हैं, उसको हम इमिल्टी आइरवेद में बोलते हैं, तो थोड़ा सा डिफरेंस है, मौडरन मेडिशन में थोड़ा अलग तरीके से हम कहते हैं, लेकिन फिर भी उसका भी परपस ही है कि रोगों से लड़ने की जो हमारी श बोलते हैं, लेकिन यह किस चीज पर निर्भर करती है, कि आपका शारिरिक बल कैसा है, आपका मनोबल कैसा है, देखिए मैंड में भी आइरवेद जाता है, और यह नहीं आपका स्पिरिच्वल स्ट्रेंथ कैसा है, तीनो लेवल पर अगर आपका बल स्ट्रॉंग है, तो आ आपका एक एसेंस है, और कमजोर हो शोने के कारण भी मैं समझा देता हूं कि यह कमजोर होती, सबसे पहले तो डाइख है, अगर आपका भोजन ही पोस्टिक नहीं है, आहर वियार आपका थीक नहीं है, लाइफस्ट्ल आपका ठीक नहीं है, जंक फूड़ कहाते हैं, एकसर छींक आएगी, इंफेक्शन कोई पकड़ लेगा, गला खराब हो जाएगा, इसका मतलब इम्मुनुटी आपकी कमजोर है.